गुद आफ्टरणून टाइपोग्राफिय स्टूजिंस टुड़े विल डिस्कूस अबाउट मेल मर्ज एक बहुत ही अच्छी फीचर है MS Word की अब देखें मेल मर्ज हम कैसे करते हैं क्या यूज होता है मेल मर्ज का पहले मैं आपको बता देती हूं मेल मर्ज जो है जब हमें मल्टीपल रेसिपियंट्स को लेटर सेंड करने होते हैं और उनका जो बॉड़ी ऑफ देटर देट इस सेम तो तब हमें उस केस में क्या करना पड़ता है हमें मेल मर्ज की फीचर की जरूरत पड़ती है तो मेल मर्ज फीचर से हम थाउजन्स ओफ केंडिडेट्स को सेम लेटर ऑफ बॉड़ी लेटर को सेंड कर सकते हैं तो देखें किस तरह से हमें ये लेटर सेंड करना है सबसे पहले आपको क्या करना है लेटर का मैटर तयार कर लीजिए, suppose मैं यहां पर जो मैटर तयार कर रहे हूं वो बहुत सिंपल सा मैटर है अब देखें मैंने कोई यहां पर बहुत बड़ा लेटर नहीं टाइप किया मैंने जस्ट एक स्टेट्मेंट टाइप कर दी और मैं यहां टाइप में कंपनी यह कंपनी यूज कर लेती हूं बस और कुछ भी नहीं ठीक है उसके बाद मुझे सिंपली आपको क्या करना है इसके बाद आपको क्या करना है स्टार्टीं-ठींच के बाद आप यहां से अच्छे होक आप शर्टे नगें फिर use the current document अब फिर इसके बाद आप यहां पर क्लिक करेंगे select recipient अब select recipient में हमने यहां कोई list type नहीं की है पहले से मैं यहां एक new list type करूँगी तो मुझे यहां क्या करना है type a new list अब यहां पर type a new list करने के बाद आप create कर लीचे list को अब देखें इतने सारे fields है list में candidate का name है उसक का address है तो मुझे यह सब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है ठीक है या फिर हमारा common address है हमारा कोई common company का name है हम सिरफ वही रख लेते हैं तो हम कस्टमाइज करते हैं को किस तरह से कस्टमाइज करेंगे हम अपना कोई अपना column भी याड़ कर सकते हैं तो पहले तो इनको हम से हटाना है मैंने सभी को वन बाई वन करके डिलीट कर दिया है अब मैं अपनी एक अलग लिस्ट यहां पर प्रपैर करूंगी देखे सभी मैंने हटा दिया अब मैं एड करूगी अपना first column में चाहती हूं यहां पर company या फिर मैं नेम देती हूं सबसे पहले नेम तो जो भ उसके बाद मैं टाइप करूंगी यहां पर नेम के बाद address बस दो चीज़े में यहां रखने वाली हूं और इसके बाद मैं OK कर देती हूं अब मैं इन दोनों की values डालती हूं नेम की value परस्ट मैंने अरून डाली और second का इसका जो address है मैंने ऐसे ही कोई डमी address लिया फिर मैं एक और row insert करूं टैब की प्रेस करके बरूं और इसका भी मैं एक डमी address टाइप कर रही हूं टीक है एक और row ले लेती हूं विने और इसका भी मैं एक डमी address जो है टाइप कर रही हूं ऐसे ही और आप यहां से OK करेंगे ओके करने के बाद आपने इस लिस्ट को सेव करना है मैंने इस लिस्ट को सेव किया है डेटा के नाम से ठीक है डेटा सेव कर देते हैं इसको सेव करने के बाद आपको यह लिस्ट जो है शो हो रही है कि आपकी यह लिस्ट है इसमें यह पर्टिकुलर आपने एलिमेंट्स के अगर आपको ठीक लगता है तो ठीक है, तो करेक्शन करने तो आप यहां पर कर सकते हैं. और अब आप यहां पर OK कर दीजिये. OK करने के बाद, आप यहां क्या करेंगे? Write your letter. अब हमें हमारे पास लगा है, हमने लेटर जो है, और फिर हम क्या करेंगे, generate, next line पे generate greeting, ठीक है, तो यहाँ पे हम greeting की लाइन डालते हैं, फिर हम क्या करते हैं इसके बाद, प्रिव्यू यॉर लेटर्स, प्रिव्यू यॉर लेटर्स, देखिए, इसने आपको अपके letter को जो है, प्रिव्यू करके दिखा दिया, first हमने अरुम और next वाला अगर आपको चेक करना है, तो आप यहां से चेक कर सकते हैं, यह second है, यह देखिए, यहां पे आप सभी लेटर्स को चेक कर सकते हैं, इसने सभी के साथ वो जो लेटर्स को चेक कर सकते हैं, इसने सभी के साथ वो जो लेटर्स को चेक कर सकते हैं, इसने सभी के सा letter का print-out लेना चाहते हैं तो आप यहां print पर click कर सकते हैं और one by one जो है आपके letter के printing हो जाए तो यह सारा था आपका mail merge feature तो आज आपका जो practical है वो complete हो गया है जितना भी words से related practical था वो आपका complete हो गया है तो इसके बाद देखे मैं simple आपको just एक आपको option बता रहे हूं header footer के लिए तो आप header footer कैसे create कर सकते है छोटा सा practical यह आप insert tab को क्लिक कीजिए और यहाँ पे header है और footer की option है और page number है तो यहाँ से आप header को क्लिक करते हैं तो आप header के styles भी दिये हुए तो जिस तरह से आपको suitable लगता है वही आप यहाँ पे use कर सकते हैं पेज के top में header अपियर हो जाएगा यह देखिए यह जो है यह आपका टाइप text वाला जो एरिया अपियर हो रहा है यह आपका header के लिए है तो page के आप जो top margin होता है तो वहाँ पे पेज के header margin में ही दिखाई देगी आपके top margin में header अपियर हो जाएगा इसी तरह से footer भी होता है bottom में ठीक है तो अब यह जो आपका practical था सिरफ इतना ही है आज का जो work है आपका इस practical को अच्छे से कीजिए और जितना भी practicals था उसको ध्यान से आपने सभी steps आपको आने चाहिए और यह जो आज मैंने mail merge बताया है इसके सभी steps आपको notebook में note down करने हैं प्लस आपको learn करने हैं आपको learn होने चाहिए सारे के सारे steps ठीक है फटा ओकी by next we will discuss next time